बार बार मैं इनकी गलतियों को दबा रही थी, गलतियों को छुपा रही थी कि चलो कोई बात नहीं, सुधर जाएँगे, है ना? मुझे मारते थे, चिल्लाते थे मेरे पे और नेक्स्ट डे मुझे प्यार से मनाते थे। और मैंने कहा चलो कोई नहीं, लेकिन सबसे बड़ी गलती ये हुई कि मैं सहती रही सहती रही। सो फ्रेंड्स काफ़ी लोगों का कहना ये भी है कि आप सोशल मीडिया पे हो, आप इन्फ्लुएंसर हो, कितने लोग आपको देखते हैं। तो जो कल का वीडियो आया है, उसने काफ़ी सवाल लोग Sapna पे भी उठा रहे हैं। जैसे मैंने पहले वीडियोस में भी बोला, लोग कह रहे हैं कि रिकॉर्डिंग अब लीक करने का क्या मतलब है, ठीक है? और जब उसी घर में आपको पता था कि सास ससुर आपके पहले हस्बैंड का जो आपने रिकॉर्डिंग डाला है, उसमें साफ पता चल रहा है, आप खुद ही कह रहे हो कि सास ससुर लड़वाते थे, है ना? सास ससुर पिटवाते थे एक एक बात पे, तो वो मुझे पीटते थे। लेकिन कहीं ना कहीं जब आप नेक्स्ट राजवीर चौधरी जी से शादी हुई, उसके बाद जो लोग कह रहे हैं कि राजवीर जी से शादी क्यों करी आपने उसी घर में, ठीक है, जब आपको पता था यही सास ससुर रहने वाले हैं। Sapna ने कल आपने अगर उनका वीडियो देखा होगा तो उसमें उस एक ही वीडियो आया, हालाँकि अभी तक तो कोई वीडियो नहीं आया। इनफैक्ट सभी लोग वरीड हैं, स्पेशली Sapna और Sapna की बेटियों के लिए सेफ्टी को लेके ज़्यादा कंसर्न है। तो कब आएगा वीडियो, ठीक है। Sapna ने ये ज़रूर कहा था कि इन लोगों ने शादी कोई मेरे पे ये नहीं करी थी कि हाँ चलो एक दया खा के या सब कुछ हमारे, जब इनका पुराना वीडियो आया था उस टाइम Sapna ने ये कहा था कि सबको ये मतलब यही चाहते हैं कि हमारे ही घर में रखे रहे ये बहू, है ना, और जो मेरी बच्ची है उसको आरू को उसको प्यार भी मिलेगा फादर का, राजवीर जी जैसे रहते थे, जानते थे सब अच्छे से, तो इसलिए। लेकिन असली सच्चाई ये थी कि इनकी पोल पट्टी, इनके जो जितने भी राज हैं वो Sapna बाहर जाके ना खोल दे, ठीक है। तो ये सब चीजें Sapna ने बोली हैं। अच्छा, यहाँ पे कुछ लोग कह रहे हैं कि रिकॉर्डिंग करी, ठीक है, उसको कभी खोला नहीं, आज क्यों? तो सोचिए ये रिकॉर्डिंग, अगर आप लोगों ने ध्यान से वो रिकॉर्डिंग पूरी सुनी है, उसमें आ, Sapna ने आ, हो सकता है ये जो सूरज चौधरी है, खैर मुझे देखिए उस आदमी का अभी वो इंसान इस दुनिया में नहीं है, गॉड रेस्ट हिज सोल, लेकिन कर्म तो अच्छे नहीं किए ना। और मुझे जहाँ तक मैंने वो वीडियो देखी, मुझे ऐसा लगता है कि वो शायद रोज मारते थे, हैं, तभी Sapna ने शायद इस चीज़ को परेशान होकर रिकॉर्ड करना शुरू किया, रिकॉर्ड किया जहाँ पे वो साफ साफ कह रही है तुम पाखंडी हो। आप सोचिए एक मस्कुलर आदमी, एक लम, मतलब चौड़ा लंबा चौड़ा आदमी, और वो 18 साल की लड़की, उसको तो स, मतलब इतनी सोच समझ भी नहीं है, ठीक है। उसने बस सहा सहा सहा, और ये चीज़ जो एक बार सहते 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 कभी परिवार की इज्जत के लिए, अपने माता पिता की इज्जत के लिए, है ना, लेकिन वो चीज़ इतनी बढ़ गई कि इतने सारे जुल्म होने लगे। कहीं ना कहीं अगर Sapna पहले ही, है ना, स्टैंड ले लेती, ठीक है तो शायद उसके साथ इतनी जो जुल्मों की इंतहा है वो नहीं होती। सेकेंड पॉइंट जो लोग रिकॉर्डिंग वाली बात कर रहे हैं, मुझे ऐसा लगता है उसने शायद वो इतना पिटती थी बार बार पिटती थी, इसलिए उसने रिकॉर्ड किया। जब कहते हैं ना जुल्म की इंतहा हो जाए। और अभी जो सिचुएशंस हैं जिसमें उसने ये सब चीज़ लीक करी है तो सोचिए आपने पहले भी वीडियोस देखी हैं, जहाँ पे इन वीडियोस में कभी वो कहती थी कि जब मैं बीमार हूँ, कोई मेरा हालचाल पूछने के लिए नहीं होता है मैं बस यही चाहती हूँ कि सब लोग मिल के रहें, प्यार से रहें, मेरी बेटियों को प्यार मिलता रहे दादी बाबा का, है ना? तो उसका साफ़ साफ़ ये कहना था। और वही दादी बाबा कभी डांस करते हुए तो ये सब क्या फेक सिर्फ़ वीडियो के लिए होता था? रियलिटी कुछ और ही थी हाँ? और Sapna ने जिस तरह से हमने पहले भी वीडियोस देखे हैं, उसने बहुत चीज़ें यहाँ पे सोशल मीडिया पे आके चीज़ें बताई हैं। देखिए, जनता इसलिए थोड़ा बहुत तो अच्छे से जान चुकी है चीज़ें। जो चीज़ें सोशल मीडिया पे एक्चुअली में पीछे से क्या चीज़ें चल रही हैं, जहाँ पे उसने ये भी बताया था कि मेरे घर से मायके से जब एक वीडियो आता है मेरी मदर और इनके भांजी का, भांजे का बर्थडे था तो वहाँ पे केक कटिंग का, उस वीडियो के बाद Sapna भी नाराज़ थी। उसने ये तक बताया था, मम्मी ऊपर आती थी मुझसे मिलने और बेड पे बैठी रहती थी, मैं उनसे मिलने भी नहीं जाती थी। तो जो, जो जहाँ गलत है मैं उसको गलत बोलती थी। लेकिन इन्होंने अपने भाई की गलती, भाई की गलती तो और बड़ी थी, जहाँ पे उसने ये अपनी Anshu के पापा की गलती है ना, जहाँ पे उन्होंने बोला था कि वो तो भाग जाएगी, क्योंकि उसके कैरेक्टर तक पे सवाल उठाया था, उसकी एज ही क्या है, तू ऐसा कर उसके सारे अकाउंट के पेपर्स यहाँ पे ले आ मेरे पास। और मतलब काफ़ी चीज़ें जो चल रही हैं ना, ये सब चीज़ें प्रॉपर्टी प्रॉपर्टी की वजह से ये सब चीज़ें हो रही हैं। क्या Sapna को इस घर से निकालना चाहते हैं ये लोग, बहुत सारे लोग ये भी कह रहे हैं। तो उस टाइम Sapna का जो वीडियो आया था उसने साफ साफ कहा था, जब मैं आपके भाई को, मतलब आपके रिश्ते रिश्ते, मेरे रिश्ते रिश्ते नहीं, मेरी मम्मी की तो इतनी बड़ी गलती भी नहीं थी, हैं, और मुंह बना लिया जाता है, ठीक है, उन्होंने सब कुछ उस वीडियो में बताया था। और जो जिसकी गलती थी उसको बिल्कुल माफ कर दिया, मतलब अपने घर वाले उनके साथ डांस भी करो, खाओ पियो अच्छे से, और मेरे घर वाले आए तो एटलीस्ट मुंह तो मत बनाओ, बस एक हंस लो, उसकी बस एक यही चीज थी। और अभी जो चीजें रिवील हुई है, I think आपको याद होगा लखन और नीतू आने के बाद हुई है, तो क्या फिर से इस तरह का मुंह बनाया गया? क्या इन सब चीजों के चक्कर में क्या फिर से बहुत सारी चीजें बोली गई Sapna को? तो एक इंसान के सहने की एक क्षमता होती है, एक सहने की जो कहते हैं ना, सोचिए कितना कुछ सहा है उसने। और अभी का जो टाइम है ना, जो जजमेंटल सोसाइटी है, जो चीजें बोल रही है कि ऐसे क्यों किया, ऐसे क्यों किया, आप देखिए कि वो काइंड ऑफ कहते हैं ना कि एक डिप्रेशन में भी है, ठीक है। तो इस टाइम उसको सपोर्ट करना चाहिए, इस टाइम उसकी चीज़ों को समझना चाहिए, ठीक है। जो लोग कह रहे हैं कि other side of the story क्या है, other side of the coin क्या है, जो लोग बहुत कुछ नेगेटिव कमेंट्स भी कर रहे हैं।
अच्छा इसी दौरान कुछ लोगों का यहाँ पे ये भी कहना है कि जो Anshu है, Anshu ने इंस्टाग्राम पे Unfollow किया है। मुझे नहीं लगता कि किया है, कुछ लोग कह रहे हैं क्योंकि मैंने बाद में चेक किया था इंस्टाग्राम पे उन्होंने फॉलो किया हुआ है एक दूसरे को। इन चीज़ों में कितनी सच्चाई है ये भी प्लीज़ आप लोग मुझे नीचे मेंशन ज़रूर करिएगा, क्योंकि मैंने चेक किया था तो उस टाइम फॉलो किया हुआ था, राइट। अब यहाँ पे Sapna, Sapna के मायके वाले, Sapna यही चाहती है सब मिलके रहें, खुशियों से रहें। अब इसी बीच जो इनकी जेठानी है, आपको मैं बताना चाहती हूँ, manavi_vlogs, उनका भी अभी कुछ, उन्होंने भी अपने चैनल पे एक रिकॉर्डिंग डाली है और जहाँ पे लोग सोच रहे हैं वो आवाज़ Sapna की है, तो सबसे पहले मैं बता देती हूँ Sapna की आवाज़ नहीं, वो शायद उनकी ही आवाज़ है और वो, अ, उनके भाई ने रिकॉर्ड किया था, भाई से बात कर रही हैं। वो भी उन्होंने बताया है कि वो उस टाइम पे, अ, शायद प्रेग्नेंट थी, ठीक है, जिस टाइम पे उनको मारने की कोशिश करी। उन्होंने तो ये तक बोला कि मुझे जलाने की कोशिश करी, बहुत सारी चीज़ें हैं। और वो साफ-साफ कह रही हैं कि मैं प्रूफ दूंगी, मेरे पास प्रूफ है, मेरे को पता है जो जो चीज़ें यहाँ पे बात होती थी, ठीक है, तो मैं कोई सपोर्ट करे ना करे मैं ज़रूर सपोर्ट करूंगी, क्योंकि मुझे पता है अगर कोई केस होता है तो गवाही की क्या वैल्यू होती है, ठीक है। और साफ-साफ उनकी कल की वीडियो में भी उन्होंने ये बोला था घर मत छोड़ना, तो उनका इशारा यही है बार-बार, घर, घर मत छोड़ना। तो क्या Sapna को इस घर से निकालने की कोशिश की जा रही है? क्या वो उसको अपने ही घर से निकाला जा रहा है? क्योंकि देखिए प्रॉपर्टी सब जितनी भी दुनिया में मेरे को लगता है ना लड़ाई झगड़े की जो फसाद जड़ होती है या प्रॉपर्टी पैसा है ना, तो उसने साफ-साफ बोला है कि, अ, मुझे बहुत सारी चीज़ें पता हैं और उसने ये भी बताई है कि मुझे मारने की कोशिश करी गई। उसने जैसे पहले वो शादी का भी बताया है और मेरे ससुराल वाले मुझे मारते पीटते थे और कुछ मेरे ख्याल से ग्लूकोज लगा था, उसने ये भी बताया कि वो बच्चा, अ, गिराने वाली पिल, पिल तक उसको दी गई थी। सोचिए कितने मतलब, तो सभी लोग कह रहे हैं कि ये जो फैमिली है ना, ये जो चाहे इनके सास ससुर हो गए, चाहे वहाँ पे <coughs> जो उनके सास ससुर हो गए, ये फैमिली ही बहुत ही मतलब क्रूअल फैमिली, क्या किस तरह से अपने बहुओं के साथ अब जो चीज़ें निकल निकल के आ रही है इससे तो और बुरा लग रहा है। अब वहाँ पे उन्होंने उन्हें ये भी बोला जो मानस्वी हैं कि <coughs> तुम्हारी जो सासू माँ है उनकी मेरी सासू माँ से रोज़ शाम को बात होती थी, एक एक दो दो घंटे बात होती थी और मेरे पास सारी रिकॉर्डिंग्स रखी है, क्योंकि जिस रूम में वो बैठ के बात करती थी वहाँ मैंने स्पीकर और कैमरा भी लगवा रखा है। तो सोचिए उसके पास बहुत सारी चीज़ें प्रूफ के तौर पे हैं, लेकिन जब Sapna को हेल्प चाहिए होगी तब यहाँ पे ये तक चीज़ें हो रही हैं। देखिए बहुत सारी चीज़ें लोग बोल रहे हैं कि Sapna का आज भी वीडियो नहीं आया, क्या हुआ।
सॉरी तो ये चीज़ें तो हमें वक्त आने पे ही पता चलेगा। बाकी मुझे लगता है कि हमें थोड़ा टाइम ज़रूर देना चाहिए। और जब तक Sapna के एक दो वीडियोस नहीं आ जाते, लेकिन हाँ जो लोग कह रहे हैं कि इंस्टाग्राम पे Unfollow कर दिया, ठीक है, Anshu ने, तो इसमें कितनी सच्चाई है ये लोग भी आप कमेंट ज़रूर करिएगा। और एक कमेंट मैं पढ़ रही थी तो बड़ा सोच के, बड़ा पढ़ के बिल्कुल अच्छा नहीं लगा, जहाँ पे एक लिखा हुआ था कि प्लीज़ बुरा मत मानना बहन, लेकिन एक गरीब घर की बेटी जब बड़े घर में शादी करके जाती है तो उसके साथ ऐसे ही बुरा सलूक किया जाता है। समाज की ये सच्चाई है। माँ बाप ये सोचकर बड़े घर में शादी करते हैं कि उनकी बेटी राज करेगी, लेकिन वहाँ जाकर उसके साथ जानवरों जैसा व्यवहार किया जाता है। वैसे ये गरीब घर की लड़की है, मुझे लगता है कि गरीब घर की लड़की छोड़िए, आजकल तो अमीर घर के घर जाएं तब भी ऐसा नहीं होता है। अमीर की लड़की छोटे घरों में चली जाए तब भी यही होता है। जब लड़की अपने मायके में कुछ बताती नहीं है ना, तो इस टाइप के लोग ऐसे ही सलूक करते हैं। तो चलिए ये बात तो देखिए, चाहे अमीर हो चाहे गरीब हो, जो गंदे लोग हैं जिनको गंदगी करनी है, मारना पीटना है, वो चाहे अमीर हो चाहे गरीब हो, बहुत केसेस में देखा गया है, ठीक है। अब मैं यहाँ पे आ, कुछ जो एक्शन की बात कह रहे हैं कि उसको कुछ लोग ये कह रहे हैं वुमेन सेल में जाना चाहिए, उसको कंप्लेन करनी चाहिए, उसको Legal Action लेना चाहिए, बिल्कुल हेल्प लेनी चाहिए। लेकिन अब जो ये वीडियो आ गई है उसके बाद लोग वरीड है, ठीक है, क्योंकि उसने कुछ एक्शन तो लिया नहीं। सबसे पहले उसने यूट्यूब पे डाली है ये वीडियोस। देखिए इंसान का दर्द, जब वो इतना दर्द लेके जी रहा होता है, ठीक है, कहीं उसको निकालना होता है, वो किसको निकाले? उसने सबसे पहले सोशल मीडिया पे बताया। अब इसके बाद इसके क्या कंसिक्वेंसेस होंगे, बट I hope उसकी सेफ्टी का वो ध्यान रखें, उनके ऊपर कुछ गलत, उनके बच्चों और उनकी सेफ्टी का वो ध्यान रखें। और क्या वो अब Legal Action लेंगी, क्या वो अपने लेवल पे और वुमेन एक्शन, वुमेन सेल में जाएंगी, ठीक है। बहुत सारी चीज़ें हुई हैं डोमेस्टिक वायलेंस, जो कि बहुत सारी लड़कियां आजकल में, इनफैक्ट जब मैंने वीडियो डाली थी नीचे बहुत सारे कमेंट्स आए थे, कितनी लड़कियां अपनी जान तक दे देती हैं, ठीक है। आप यहाँ पे यूट्यूब पे एक इन्फ्लुएंसर हो, आपको बहुत पहले मेरे को लगता है स्टैंड लेना चाहिए था खुद के लिए। आपने उसी घर में शादी भी करी, ठीक है, आपको लगा चीज़ें ठीक हो गई, उसके बाद हो भी गई थी, लेकिन आज इतने सारी चीज़ें हुई उनके साथ, अगर वो नहीं बता रही थी इतने टाइम से, शायद कुछ चीज़ों ने रोका था, शायद संस्कारों ने रोका, शायद उन्हें ये लगा कि मेरी जो बेटियां हैं उनको दादी बाबा का प्यार मिले, क्योंकि अपना घर तो उनका यही है, राइट। बहुत सारी चीज़ें सोच के उसने नहीं बोला, लेकिन जब एक कहते हैं ना हद बढ़ जाए, जब उसको ज़्यादा परेशान करने लगे, तब उसने आके सोशल मीडिया पे ये चीज़ें बोली हैं, राइट। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे पहली बात मेरे को भी लगता है कि उसको एक्शन पहले ही ले लेना चाहिए था, लेकिन अभी उन्होंने स्टैंड लिया, इस टाइम हमें उनको सपोर्ट करना चाहिए। और अभी क्या उस, इस वीडियो के बाद Sapna Legal Action लेगी, क्या Sapna वुमेन सेल में जाएगी, क्या Sapna अपनी तरफ से एक्शन अपने ससुराल वालों के लिए लेती है, क्या नहीं लेती है। अच्छा, ये भी सो, जब ये वीडियो बनाई थी कि अभी तो शुरुआत है, मैं सबकी बातें बताऊंगी, मैंने हमेशा से इनकी कमियां छुपाई हैं। देखिए कितनी भी कमियां छुपाओ, कहते हैं ना कि action speaks more than words. आप वीडियो में चाहे कितना भी मीठा दिखाने की कोशिश करो, लेकिन कैमरे में सब चीज़ें पकड़ी जाती थी। कहीं ना कहीं मैंने भी बहुत बार देखा, जब इनके सास ससुर, सासू माँ के तो चेहरे से सब कुछ दिख जाता था, ठीक है, वो कितना गुस्से में और वो बोलती थी, लेकिन कई बार इनके ससुर कैमरा देख के बच्चों के साथ खेलना, प्यार करना करते थे। किस किस ने नोटिस किया ज़रूर कमेंट सेक्शन में लिखना। तो चलिए मैं कहती हूँ, यहाँ पे सोशल मीडिया है, लोग एक्चुअली में अपनी लाइफ नहीं दिखाते हैं, ठीक है, कंटेंट होता है। वो शायद यही सोचती थी, उसको ये भी डर लगता होगा कि मेरे कंटेंट पे असर इन चीज़ों का ना आए, ठीक है। तो यहाँ पे मैं यही कहती हूँ, कुछ लोग होती हैं जो वुमेन कार्ड खेलती हैं, जैसे मैंने कल भी बोला था हिमाचल में जो यूट्यूबर हैं, ठीक है, जो लिव लाइफ विद छुटकन्नी प्रीतो, और यहाँ पर ये तो एक्चुअली में इनके साथ तो वॉयलेंस, ज़बरदस्त वाला वॉयलेंस हुआ। खैर मैं मतलब क्या ही बोलूँ, कितना कुछ सहा है उन्होंने। बस मैं यही चाहती हूँ कि अब Sapna आगे एज अ इन्फ्लुएंसर भी एक अच्छा मैसेज दे सोसाइटी को, लोगों को, अपनी बेटियों के लिए स्ट्रांग बने, स्ट्रांग आप हो, ठीक है। शायद इनको स्ट्रांग सोशल मीडिया पे भी सपोर्ट मिलेगा तो ये और स्ट्रांग हो जाएंगी, लेकिन किसी भी तरीके से डोमेस्टिक वायलेंस गलत है, बहुत गलत है। और एक 18 साल की, 19 साल की लड़की को आप मार रहे हो, शर्म आनी चाहिए, ठीक है। मर्दानगी निकालना, ताकत निकालना, अपने से, अपने से बड़े पे मार के दिखाओ, अपने से ताकतवर को मार के दिखाओ, ठीक है। जब वो तुम्हें मारेगा ना थप्पड़ थप्पड़, तब तुम्हें पता चलेगा दर्द क्या होता है, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। एंड यस, मैं इस चीज़ को सपोर्ट नहीं करती हूँ और मैं बस इसी के फेवर में हूँ कि यस, लड़कियों को स्टैंड लेना चाहिए, कुछ भी सिचुएशन हो, ठीक है। हम समाज के डर से कई बार एक्शन नहीं लेते हैं, डर जाते हैं, लेकिन यही चीज़ें आगे जाके कई बार तो लड़कियों की जान भी चली जाती है, है ना, समझ रहे हैं ना आप। Bye bye.